हेलो एवरीवन, मेरा नाम है धीरज मिश्रा और आज मैं आप लोगों के सामने आया हूँ एक रिक्वेस्ट लेके और अपने मन की एक पीड़ा लेके, एक जो पेन है हमारे अंदर, हम सभी एस्पिरेंट्स के अंदर। मैं हूँ रेलवे एस्पिरेंट, मैं वेट कर रहा हूँ लेवल फाइव के रिज़ल्ट की और मेरे साथ साथ हज़ारों लोग हैं जो लेवल फाइव के रिज़ल्ट और लेवल थ्री और टू के रिज़ल्ट पे आस लगाए बैठे हैं। आ, पर रेलवे की कुछ ऐसी नाकामी है आ, उसके कारण हम लोग अभी एक ऐसा सिचुएशन में फंसे हुए हैं कि ना ही पढ़ाई हो पा रही है, ना ही हम लोग चैन से बैठ पा रहे हैं। हर दिन एक अजीब सा वेट है हम लोग के मन में। तो और बहुत बार ट्विटर प्रोटेस्ट भी हुआ, लेकिन उससे कुछ होता है नहीं। मैं आपको बता दूं कि आज 9 नवंबर है और 28 फरवरी 2019 को RRB NTPC C N zero one two thousand nineteen notification out हुआ था। 1350 दिन हो चुके हैं, यानी तीन साल आठ महीने और कुछ दिन। क्या कोई वैकेंसी इतने लेट हो सकती है? क्या इलेक्शन का रिजल्ट अगर चुनाव पहले हो, रिजल्ट तीन साल और आठ महीने लेट हो सकता है? नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि वो लोग अपने आप को इंपॉर्टेंस देते हैं, अपना इंपॉर्टेंस समझते हैं। अभी हाल ही में चुनाव का डेट जारी हुआ तो उससे पहले ही उसका परिणाम का डेट जारी हुआ। पाँच को चुनाव है, आठ को परिणाम है, तीन दिन। करोड़ों लोगों का वोट का तीन दिन में हो जाता है। और हम अगर कुछ लोग, अभी तो प्री के बाद तो मेंस में तो कुछ हज़ार लोग ही बचे हैं, कुछ हज़ार लोग का जो डिजिटल तरीके से होता है उसका रिजल्ट इतने सालों में, ऐसा क्यों होता है हमारे साथ? हमें जागना पड़ेगा और हमें बताना पड़ेगा कि हम अभी मरे नहीं हैं, जिंदे हैं और ये हमारे मेहनत का है, हमें कोई खैरात में नहीं मिल रहा है, हमने मेहनत किया है इस चीज़ के लिए, तो हमारे मेहनत का फल तो हमें समय पे भी मिलना चाहिए ना। तो अभी आप देख सकते हैं कि नोटिफिकेशन जो है 28 फरवरी 2019 को आया था और अभी आज है 9 नवंबर 2022, 1350 दिन बीत चुके हैं, तीन साल आठ महीने और बारह दिन। आप समझ सकते हैं कितनी पीड़ा है। और एक ट्विटर प्रोटेस्ट के बाद जो आउटरीच कैंप लगाया गया था, हमने बताया था कि एक रेल रोको आंदोलन होगा, लेकिन वो हुआ नहीं। उससे पहले आउटरीच कैंप लगाया गया था, उस कैंप में मैं भी गया था, आरआरबी पटना के कैंप में। मैंने सारी बातें क्लियरली पूछा, इससे पहले आप रिकॉर्डिंग भी सुन चुके होंगे। उस कैंप में चेयरमैन साहब ने खुद बुलाया चैम्बर में और उन्होंने क्लियरली सब कुछ बोला था। जब मैंने पूछा कि आ, क्या सेकेंड डीवी होगा या फिर लेवल फाइव का रिजल्ट पहले आएगा, तो उन्होंने क्लियरली बताया पहले लेवल फाइव का रिजल्ट आएगा, सेकेंड डीवी बाद में होगा। लेकिन वो हुआ नहीं, गलत हुआ। उन्होंने बताया टाइपिंग रिस्पॉन्स बाद में आएगा, टाइपिंग का जो स्टेटस है वो बाद में आएगा, पहले रिजल्ट आ जाएगा। ऐसा हुआ नहीं, गलत हो गया। अब, अब किस चीज़ पे ट्रस्ट करें हम? आरआरबी के चेयरमैन पे ट्रस्ट कर नहीं सकते हैं और जो ट्वीट्स जो आरआरबी की तरफ से आया था उस टाइम में उस पर ट्रस्ट कर नहीं सकते हैं। अब ट्रस्ट किस चीज़ पे करें? और क्यों नहीं जो आरआरबी है वो हमें भरोसा दिलाती है, क्यों नहीं एक डेट जारी करती है? इस चीज़ के लिए हम आगे आएंगे, हमारे साथ आप सभी प्लीज़ साथ दें। और इसमें घाटा ग्रुप डी वालों का भी, मेरा खुद मैंने ग्रुप डी का एग्जाम दिया है और मेरे 99.8 परसेंटाइल हैं तो अगर उससे पहले ये डिक्लेयर नहीं होता है मेडिकल और डीवी का डेट, हमारे लेवल फाइव का डिक्लेयर नहीं होता, तो मैं भी दौड़ने जाऊंगा। इस तरह हज़ारों बच्चे जो हैं दौड़ने जाएंगे और बाद में अगर उन बाद में एनटीपीसी में सिलेक्शन होने के बाद फिर वो क्या करेंगे, ग्रुप डी छोड़ देंगे, जिससे ग्रुप डी वाले बच्चों का लाइफ ख़राब हो जाएगा। एक एक सीट का कितना वैल्यू होता है एक फैमिली में, वो हम ही समझ सकते हैं, एस्पिरेंट समझ सकते हैं, वो सरकारें या आरआरबी नहीं समझ सकती। तो जागिए। और आज है नौ नवंबर, कल दस बजे यानी दस नवंबर को दस बजे hashtag R R B underscore N T P C underscore result दो, इस पर आप लोग बिल्कुल से ट्वीट कीजिए और आगे देखते हैं क्या होता है। आगे अगर चार पाँच दिन के अंदर रिस्पांस नहीं आता है तो पंद्रह नवंबर को शांतिपूर्ण तरीके से हम लोग अपना विरोध दर्ज करवाएंगे और फिर देखते हैं। अब हर चीज़ में एग्ज़ाम से पहले प्रोटेस्ट, एग्ज़ाम के बाद प्रोटेस्ट, रिजल्ट के लिए, मेंस के एग्ज़ाम के लिए प्रोटेस्ट, मेंस के रिजल्ट के लिए प्रोटेस्ट, अब डीवी के रिजल्ट के लिए प्रोटेस्ट, अब कितना प्रोटेस्ट हो। अभी देखिए लगभग आज है आठ नवंबर, सात सितंबर को लेवल सिक्स का रिजल्ट दिया गया था। दो महीने और एक दिन बीत चुके हैं, अभी तक बस तीन चार जोन्स के पैनल आए हैं बस। तो अभी कैसा प्रोसेस है ये? लेवल टू तक जाते जाते तो दो हज़ार चौबीस आ जाएगा। प्लीज़ जागिए आप लोग। और जो आ, कल के ट्विटर कैंपेन का हैशटैग है वो आपके स्क्रीन पे होगा, प्लीज़ कल पार्टिसिपेट कीजिए। हर एक लोग मिनिमम हंड्रेड ट्वीट कीजिए। अभी हमारे पास यही एक औजार है और फिर आगे हम लोग देखते हैं, फिर से अपडेट दिया जाएगा। और ज़रूर से ज़रूर ट्वीट कीजिए कल दस नवंबर दस बजे, हैशटैग आपके स्क्रीन पे है। Thank you so much.